हेलो फ्रेंड्स, काफ़ी लोगों की एक क्वेरी थी कि जो Airtel Xstream का जो अकाउंट आपने बना रखा है इसको कैसे डिलीट करें। तो सबसे पहले तो आपको जो ये Airtel Xstream जो ऐप है इसको आपको प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। जैसा कि मैं आपको दिखा दे, देना चाहता हूँ। जैसा कि सबसे पहले आप यहाँ गए, आप यहाँ पे गए और आपको यहाँ पे सर्च करना है Airtel Xstream. जैसा कि आपके सामने इस तरह से ये आ चुका है। और अगर पहले से ही हैं तो कोई इशू नहीं है। जैसा कि मेरे पास पहले से ही, तो मैं इसको भी यहाँ से ओपन कर लेता हूँ। जैसा ओपन किया तो कुछ इस तरह का इंटरफेस आपके सामने आ रहा है, जैसा कि ये आ रहे हैं। अब इसके बाद आपको नीचे जो ऑप्शंस आ रहे हैं my profile, इसके ऊपर आपको क्लिक करना होगा। दूसरी चीज़ ध्यान रहे कि अगर आपने कोई किसी प्रकार की स्कीम, सब्सक्रिप्शन या कुछ भी ले रखा है तो वो सब कुछ आपका यहाँ से डिलीट हो जाएगा। इसके लिए आप इसको कंपनी को दोबारा क्लेम नहीं कर पाएंगे। इस चीज़ का विशेष ध्यान रखें, क्योंकि अगर आप मानो कल ही पेमेंट हुआ है, अगर आप इसको यहाँ से अनसब्सक्राइब कर देते हैं तो आपको इसका किसी प्रकार का पेमेंट वापस नहीं मिलने वाला है। तो अब आपको यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करना होगा। जैसे आप, अब आपके सामने कुछ ऑप्शन आ रहा है, जैसा दिखाई दे रहा है Settings. अब आपको यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसा कि मैं क्लिक करता हूँ तो अब आप देखेंगे कि यहाँ पर ऑप्शन आ रहे हैं stream and downloading, language preference, pair with smart tick. पर आपको इससे कोई मतलब नहीं है क्योंकि आपको इसको यहाँ से डिलीट करना है। तो अब आपको इसके ऊपर यहाँ पर क्लिक करना है, मतलब आप दिखा नहीं होगा तो अब आपको मतलब इस जगह पर क्लिक करना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपको दिख रहा है यहाँ पर Delete Account, जैसा कि आप इसके अंदर यहाँ पर देख पा रहे होंगे। जैसा कि मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो अब कुछ इस तरह का इंटरफेस मेरे सामने शो होगा। जैसा कि लिखा हो रहा है are you want to delete your account, जैसे कि अपना अकाउंट यहाँ पर ये आ चुका है। इसके बाद में और your saved data such as wireless continue, wireless downloaded and preference, सब कुछ यहाँ से डिलीट हो जाएगा। इसके लिए आप दोबारा भी नहीं कर पाएंगे। इस प्रोसेस को आपको एक सौ अस्सी दिन लग सकते हैं। दूसरी चीज़, अब इसके नीचे नीचे ऑप्शन आ रहा है कंटिन्यू वाला, आपको इसके ऊपर यहाँ पर क्लिक करना होगा। जैसा कि मैं करता हूँ, अब मेरे सामने यहाँ पर कुछ ऑप्शंस आ रहे हैं कि I was concern about my privacy, app not working, data content other, जो भी आप देना चाहो आप रीजन दे सकते हैं। जैसा कि मैं देता हूँ कि ऐप not working प्रॉपरली। मैंने इसको कंटिन्यू किया। अभी यहाँ पर आपको नंबर दर्ज करने हैं जो आपके रजिस्टर्ड नंबर हैं, जिसे ऐप बना हुआ है। जैसा कि मैं दर्ज करता हूँ, जैसा मैंने ओ टी पी दर्ज कर दिया। अब इस तरह से यहाँ से मेरा जो ऐप था वो लॉग आउट हो चुका है और वो अकाउंट था वो डिलीट हो चुका है। आशा करता हूँ कि इस वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।